नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल घरेलून उसके पर आप सभी का स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे काजू खाने के फाइदों के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं काजू का इस्तमाल मिठाई और सबजी की ग्रेवी को सुवादिष्ट बनाने के लिए खूब किया जाता है काजू से बने बर्पी को ज़्यादतर लोग बहुत पसंद करते हैं सुवाद के साथ ही है सूखा मेवा सेहत को सुवस्त रखने में भी खूब उपियोगी है तो आईए जान लेते हैं काजू के फाइदों के बारे में नमबर एक सरीर में एनरजी बनाए रखता है काजू को उरजा का एक अच्छा सरोत माना जाता है इसे खाने से सेहत को कोई नुकसान नहीं पहुचता लेकिन इसे ज़्यादा मात्रा में नहीं खाना चाहिए काजू में प्रोटीन अधिक मात्रा में होता है इसलिए इसे खाने से पाल और तवचा सुवस्त और सुन्दर हो जाते हैं नमबर तीन, कोले इस्ट्रोल करता है कंट्रोल, काजू कोले इस्ट्रोल को नियंतित रखता है, इसमें प्रोटीन अधिक होता है और यह जल्दी पच जाता है, काजू आइरन का अच्छा सरोत माना जाता है, इसलिए खोन की कमी को दूर करने के लिए आप इसे खाज सकते हैं नमबर चार, ताउचा बनती है चमकदार, काजू खाने से ताउचा का गलो करने लगती है, और रंगत भी निखर जाती है, सोंदरिया बढ़ाने के लिए अकसर ही घरेलू नुसकों में इसका उप्योग किया जाता रहा है नमबर चार, या दास्त होती है तेज, काजू विटामिन B खा खजाना है, भूके पेट काजू खाकर सहद खाने से इसमन सकती बढ़ती है, काजू खाने से यूरीक एसिड बनना बंध हो जाता है, और इसके सेवन से बलड पिरसर भी कंट्रोल में रहता है नमबर चे, हड्डियों को मजबूत बनाता है, काजू में प्रोटीन अधिक होता है, जो हड्डियों को मजबूत बनाता है, काजू में मोजूद मोनो सेचूरेटिड फेट दिल को सुवस्त रखता है, और दिल की बिमारियों के खत्रे को कम करता है नमबर साथ पाचन सक्ति को बनाता है मजबूत काजू में एंटी ओक्सिडेंट पाचन खिरिया को मजबूत बनाने के साथ ही वजन भी संतुलित रखता है तो दूस्तो यह था आज का हमारा वीडियो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगत उसे लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा